तो गुड मनिंग दोस्तों भाई ने अब मसीन आ लिया है अभी जाएगा एंड तो बाल थोड़ा सा सेट वेड हो गया गैस एंड आभी चलो निकलेंगे हम थोड़ा सा भगवान को समय देते हुए पूजा कर लिये हैं हमने एंड थोड़ा सा हमारा काम भी निपट किया है ए एंड थोड़ा सा काम कर लेंगे देन उसके बार निकलेंगे हमारे मंजिल की तरफ तो चलो फिर रास्ते में दिखाता हूं मैं आपको तो गईस अभी वार कंप्लीट हो गया है अभी निकलेंगे हमारे मंजिल पर तो गईस हम निकल चुके हैं हमारी सफर की तरफ एंड देखाते हैं मैं रास्ते में दिखाऊंगा कहां जा रहा हूं मैं बताऊंगा एंड आज सुवे-सुवे बहुत ही अच्छा लगता है मतलब उडिसा का यही खासियत है हर जगह आपको देखने को मिलेगे पैड जंग तरह बहुत सारा पेड गृद कि油म जारे किस तरफ कि तरफ संबलकूर की तरफ और बहुत जादा पेड पोधे लगता है यहीं पे जंगल पड़ता है संपूर की संबलकूर की कितर्व औary को में नहीं का जाना है और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके फूट ठेक के मारो या फिर मॉम्बत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए तुमसे नहीं पाएगा तो के इस देख सकते फैनली जंगल देख रहा है आगे पिछे जहां देखो जंगल ही दिखने को मिले है क्योंकि इस तरह बहुत सारे जंगल दिखने को मिले है तो के सिखते हैं भात हमारे महानादी का पानी है अभी देख सकते बहुत पानी आ रहा है एंड मास लग रहा है देख सकते हभी यह हम बिनका ब्रिज तो पहुंच किया है तो गैस फाइनली हम संबलपूर तक पहुंच गया है और भी पहुंचने वाले हैं भी बुल अब तक है एंट चलो थोड़ा सब भी उक्पर एंजय करो तो गैस हम डाइक तक फाइनली पहुंच गया है और देख सकते हैं मस्त बहुत पानी है और यहीं पर बहुत ही अच्छा लगता है चलो फिर देखो तोड़ा तोड़ा के पानी है और मस्त पानी है और देखो तोड़ा पर चानी है और देखो तो गैस अबरा खाना आगया है अबी तो गैस थोड़ा सम्वाल को गुमेंगे तो गैस यह है स्मार्ट सिटी संबलपूर का सबसे बड़ा मौल है अब है आपको दिखने को बार क्लिए चलो फिर लेकि चलो दिखा था हूं थोड़ा साथ हो तो दोड़ा सा सावन मामन इई फिखरी देंगे एंड ठाइंड शोड़ा सा सामन घरेद के फिर चाहेंगे किया।